तो आज जिस मूवी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, उसका नाम है EuroTrip और ये रिलीज़ हुई थी ईयर 2004 में। तो आज की इस मूवी में देखोगे आप एक ऐसे बंदे को जो बस पेलन कार्यक्रम करने के लिए अपनी कंट्री छोड़ करके दूसरी कंट्री चला जाता है अपनी ऑनलाइन फ्रेंड से मिलने के लिए। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए हम एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं, पर उस मूवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं अपनी मूवी का मेन कैरेक्टर बेजान दारूवाला। बेजान दारूवाला ने जस्ट अभी ही ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है और अभी अभी ही उसकी गर्लफ्रेंड ने उसके साथ ब्रेकअप कर लिया, क्योंकि उससे कोई दूसरा बंदा पसंद आ गया। यहाँ पर बेजान दारू वाला जब ये खबर सुनता है तो बिल्कुल बेजान हो जाता है और फिर उसके बाद वो बहुत दारू पीता है। दारू पी करके जब वो घर वापस आया तो हम देखते हैं कि बेचारा वो बहुत दुखी है और हम देखते हैं कि अक्सर वो अपनी एक ऑनलाइन फ्रेंड से बातें भी किया करता है। हालाँकि इन दोनों ने एक दूसरे को कभी देखा नहीं है, पर ये लोग बातें करते रहते हैं और यहाँ आकर के वो अपनी फ्रेंड को ये सारी बात बताता है, जिसके बाद वो लड़की बेजान दारू वाला को थोड़ा सा समझाती पुचकारती है, उसकी थोड़ी सी केयर करके यू डिजर्व समवन बेटर वाली सोन पापड़ी पकड़ा देती है। अब भाई साहब लड़कों की सबसे बड़ी कमज़ोरी कि कोई उसे समझने वाली मिल जाए तो कतई वो दिल ही हार बैठते हैं। ठीक ऐसा ही हमारे बेजान दारू वाले के साथ भी हुआ है। जब उसने देखा कि लड़की उसकी इतने प्यार से केयर कर रही है, उसे इतने अच्छे से समझ रही है तो भैया जी ऑनलाइन ही उसे अपना दिल दे बैठते हैं। और अगले ही दिन वो डिसाइड कर लेता है कि वो उसके साथ ही शादी करेगा और उससे मिलने के लिए वो उसकी सिटी भी जाएगा, जो उससे काफ़ी दूर थी। एक्चुअली जो चंद्रमुखी है वो बर्लिन में रहती है। पर भाई साहब क्षेत्र का अट्रैक्शन है ही ऐसा कि अपने पास खींच ही लेता है। चाहे आप गदर वाले तारा सिंह को देख लो या डीडीएलजे के राहुल भैया को। ठीक ऐसा ही करता है अपना बेजान दारू वाला भी। वो डिसाइड कर लेता है कि वो बर्लिन जा करके उससे मिलेगा और उसके साथ शादी करेगा। और वो सब भी जो तुम सोच रहे हो। खैर भैया जी अकेले तो जा नहीं सकते हैं क्योंकि इन्हें घंटा कुछ पता नहीं, इसलिए ये अपने एक फ्रेंड की हेल्प लेते हैं। स्टार्टिंग में तो वो फ्रेंड उससे बहुत मना करता है, पर उसके बार बार इंसिस्ट करने पर वो मान जाता है। खैर यहाँ पर उसके फ्रेंड का नाम है चीचू। आ, इसे उल्टा करके मत पढ़ना, सीधा ही ठीक है, चीचू। इसके बाद हम देखते हैं कि वो दोनों वेले निकल चुके हैं लंदन की तरफ़। कुछ देर के बाद वो लंदन पहुँच भी जाते हैं और यहाँ पर सबसे पहले उनकी मुलाकात होती है एक फुटबॉल टीम के कोच के साथ। यहाँ पर वो लोग कुछ बातें वगैरह करते हैं और वो दोनों बंदे उन्हें बहुत इंप्रेस कर लेते हैं, जिसके बाद वो उन्हें दारू बियर वगैरह पिलाते हैं और वो लोग टुल्ल हो जाते हैं। जब उनकी आँख खुली तो उन्हें पता चला कि वो एक बस में है। जब उन लोगों ने पूछा कि चाचा कहाँ चली सवारी, जिस पर चाचा कहते हैं कि हम लोग जा रहे हैं एक मैच में और तुम लोग भी हमारे साथ चलो। पर यहाँ पर बेजान दारू वाला अपनी वो दुख भरी कहानी सुनाना स्टार्ट कर देता है, जिस पर वो फुटबॉल टीम का कोच भी मान जाता है और उन्हें रास्ते में ही रोक देता है। खैर यहाँ से कुछ दूर ये आगे बढ़ते हैं, इतने में ही इन्हें दो चूतिया कपल मिल जाते हैं। तो दारू वाला जब अपनी कहानी सुनाता है तो वो लोग भी उसके साथ हो लेते हैं, जिसके बाद ये चारों ही एक ट्रेन में बैठ करके निकल जाते हैं आगे के सफ़र के लिए। पर भाई साहब ट्रेन के सफ़र में मज़ा तब तक नहीं आता जब तक कोई वहाँ पर चूतिया ना मिले। अपने इंडिया में तो चल जाता है, कोई चूतिया चाचा मिल जाते हैं जिन्हें देश की सरकार से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है और उन्हीं की चूतिया बातों के सहारे हम लोग पूरा अपना सफ़र काट लेते हैं। पर विदेश में ऐसा नहीं होता ना, तो वहाँ पर इन्हें मिलती है एक मीठी खीर। ये मीठी खीर उनके ही पास में आकर घुस के दबक कर बैठ जाती है और शायद उस मीठी खीर में शायद उबाल आने लगती है, जिसके बाद वो वहाँ के लड़कों को इधर उधर टच करने लगता है और अपनी हरकतें दिखाने लगता है। पर फिर भी वो लोग ऑकवर्ड फील करते हैं, तो भैया जी मीठी खीर ने अपनी पैंटें उतार दी। अब तक तो वहाँ के लड़के भी समझ गए हैं कि अगर इसे थोड़ी देर तक और रखा तो हम फ़िलहाल तो यहाँ पर लेने के लिए आए हैं, पर लेने के देने पड़ जाएँगे।
जिसके बाद वो लोग उसे जल्दी से अपने कंपार्टमेंट से बाहर फेंक देते हैं। वैसे तुम भी अब तक परेशान हो गए होगे कि यार कुछ तो टपाटप दिखा। तो मेरे भाई रुको जरा, सब्र करो। जब ये लोग अपनी ट्रेन की यात्रा कंप्लीट कर लेते हैं तो जाते हैं एक बीच के पास थोड़ा सा एंजॉय करने के लिए। यहाँ पर सभी लोग नहाने के मूड में थे, पर इतने में ही उन दोनों चूतिया कपल की जो गर्लफ्रेंड थी, वो अपने कपड़े वपड़े उतार लेती है नहाने के लिए। और भैया जी जैसे ही कपड़े उतरे, आसपास के सभी लोग एकदम टूट पड़ते हैं उसे खाने के लिए। लेकिन इतने में ही वो तीनों आ गए, कतई कुत्ते टाइप। वो उसे बचा करके बीच से बहुत दूर ले जाते हैं। खैर, उसी रात अपना बेजान दारू वाला जब एक शॉप में जाता है तो यहाँ पर उसे एक बंदी मिलती है, जो उसके साथ थोड़ा बहुत फ्लर्ट करती है और बेजान दारू वाला भी उसकी बातों में आकर के बेजान हो जाते हैं। और जैसे ही वो बेजान हुए, वो लड़की उनके पैसे वगैरह लेकर के नाइन टू इलेवन हो जाती है। अब भाई साहब कितना बुरा लगता होगा नहीं? बिल्कुल खड़े तंबू पर तुमने गर्मा गर्म पानी डाल दिया। खैर, अब क्या कर सकते हैं? दूसरी तरफ़ हम देखते हैं चीचू को, जिसके साथ भी सेम यही काम हुआ है। परंतु दारू वाले के साथ जो लड़की थी, वो बेचारी रहम दिल थी। पर दूसरी वाली ने तो पैसे तो लिए ही लिए, उसके साथ साथ उन्हें बहुत सारे जख्म भी दे दिए। मतलब वो धर के पेलती है इनको। पर इस बीच बाजी मार गए हैं वो दो चूतिया कपल। जब ये दोनों ही नहीं थे तो वो आराम से पलंग तोड़ते हैं। जिसके बाद अगले दिन वो दोनों कपल तो बढ़िया मौज में बैठे हुए थे, क्योंकि रात इतनी गर्मा गर्म बीती है। पर ये दोनों लुटे, हारे, बेचारे, दुखी हारे बन के चले आ रहे हैं। पर भाई साहब अपना बेजान दारू वाला तो कतई पीके बन गया है। खैर, इसके बाद वो लोग किसी तरह से लिफ्ट वगैरह लेकर के, पापड़ वापड़ बेल करके, तेल वगैरह लगा करके पहुँच जाते हैं फाइनली बर्लिन में। और बर्लिन पहुँच करके ये लोग ज़्यादा देर न करते हुए सीधा पहुँचते हैं चंद्रमुखी के घर में। परंतु यहाँ पर चंद्रमुखी तो नहीं उपस्थित थी, लेकिन उसके पिताश्री ने कहा कि वो गई है बर्लिन। अगर आप उससे मिलना चाहते हो तो आप बर्लिन जाकर के मिल सकते हो। अब यहाँ पर ये लोग ऑलरेडी कंगाल हो चुके हैं, क्योंकि कन्याओं ने इन्हें कहीं कर नहीं छोड़ा था। परंतु छेद के प्रति जो आकर्षण है वो तो कम होने नहीं वाला, इसलिए उनकी हवस उनका कैमरा बेचने पर उन्हें मजबूर कर देती है। जिसके बाद वो लोग कैमरा वगैरह बेच करके पैसे कलेक्ट करते हैं और फाइनली अब ये लोग पहुँच चुके हैं रोम सिटी में। यहाँ पहुंचकर हम देखते हैं कि ये एक टूरिस्टियल प्लेस है और यहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट आते रहते हैं। तो जो अपना पीके था, वो यहाँ पर आकर के टूरिस्टों को ज़बरदस्ती का ज्ञान पेलने लगता है और उन्हें यहाँ के बारे में उल्टी सीधी बातें पेलना स्टार्ट कर देता है। यहाँ पर जितने भी टूरिस्ट थे, उन्हें भी बहुत मज़ा आ रहा था उसका फालतू ज्ञान सुन करके। और दूसरी तरफ़ ये तीनों लग जाते हैं चंद्रमुखी को ढूँढने। इसी बीच अपना जो बेजान दारू वाला है, वो एक बड़ी सी बेल को हिट कर देता है। और यहाँ की इनकी कुछ मान्यता थी कि ये जो बड़ी वाली बेल जब हिट होगी तो इसका मतलब है कि यहाँ का कोई नया पोप सेलेक्ट हुआ है। तो बाहर खड़े सभी लोग ऊपर की ओर देखने लगते हैं कि कौन है आखिर नया पोप। और इतने में ही निकल कर आता है अपना बेजान दारू वाला। उसे देख करके सभी लोग ये सोचते हैं कि शायद यही है अपना नया पोप। खैर, यहाँ पर ऊपर से अपने बेजान दारू वाले ने पहचान लिया था कि चंद्रमुखी कौन है, जिसके बाद वो सीधा चंद्रमुखी के पास जाता है और वो दोनों कुछ बातें बातें करते हैं, जिसके बाद वो नीचे जाकर के उसे प्रपोज करता है। चंद्रमुखी अभी तक कंफ्यूज है कि आखिर ये बंदा है कौन, जिसके बाद वो बताता है कि अरे मैं ही तो हूँ बेजान दारू वाला जिससे तुम बातें करती हो। चंद्रमुखी ने भी फाइनली उसे पहचान लिया है और वो उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है, जिसके बाद मूवी के एंड में हम देखते हैं कि उन्होंने शादी कर ली है और कार्यक्रम करने के लिए वो लोग रूम में जा रहे हैं। रूम में जाने से पहले बेजान दारू वाला चंद्रमुखी को एक शायरी सुनाता है, जो कि कुछ यूँ थी, इतने महीनों के बाद मिली हो आज कैसे छोड़ूँगा, आज तो सारी रात बस पलंग ही तोड़ूँगा, चद्दर तो बस मैं गंदी करूँगा, उसे नहीं ओढ़ूँगा, कर करके मैं सारे स्ट्रॉबेरी वाले गुब्बारे फाड़ दूँगा, और इतने में ही नहीं छोड़ूंगा अपनी दास्ताने इश्क को, इतना करूंगा कि बच्चों के कतारे निकाल दूंगा। जिसके बाद वो लोग दबा के धुआंधार पेलन कार्यक्रम करते हैं और अगले दिन हम देखते हैं कि ये सभी लोग वापस जा रहे हैं, परंतु यहाँ पर वो जो चूतिया पीके था वो नहीं जाता। वो कहता है कि यहाँ पर कतई गधे टूरिस्ट आते हैं तो बस मैं इन्हें ज्ञान की बातें पी लूंगा और इससे मुझे अच्छे पैसे मिलेंगे, इसलिए मैं यहीं पर स्टे कर रहा हूँ, तुम सबके सब चले जाओ। जिसके बाद ये लोग प्लेन में बैठते हैं और यहीं पर हम देख रहे हैं जो अपना चीचू है उसने जेनी को पटा लिया है। जिसके बाद ये दोनों आ जाते हैं अपने रिलेशन में और अपना दारू वाला आ जाता है चंद्रमुखी।